तो आज से पहले आपने अपने फ्रेंड के तुरू या किसी और के तुरू ये जरूर सुना होगा कि IMPI नंबर बहुत जरूरी चीज है और इसे हमें समाल के रखना चाहिए आज की इस मिल्यों में आप से इसी बार में बात करने वाला हूँ कि IEMI नंबर क्या होता है इसका क्या यूज है और ये मॉयल पॉनमेंट क्यों दिया गया है और इसे हमें समाल की क्यों रखना चाहिए नमस्कार दोस्तों मैं योगेश वाइकर टेक्निकल्स के फ्रेस अपिशोर में फिरस आपका अस्रादत करता हूँ वीडियो सुरू करने से पहले आपसे एक रुकरिश करना चाहूँगा अगर आपने अभी तक हमाले चैनल वाइकर टेक्निकल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे जाके सब्सक्राइब कर लिजी और बगल में बैल आइकन को भी प्रेस कर लिजी जिससे आपको हमारी नए लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा और यह सब्सक्रीप्शन बिल्कुल बिल्कुल फ्री है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों आई M.E.I. नंबर हर किसी फोन की आइनेटी होती है चाहे वो फोन नया हो या पुराना चाहे आपका स्मार्ट फोन हो या पुराना खुल भी फीचर फोन ले लिजे आई M.E.I. नंबर आपको हर किसी फोन में देखने को मिल जाएगा आप फोन की बैटरी निकालते हैं तो फोन के बैक साइड में आपको आई M.E.I. नंबर पुराना फोन आपको ये नंबर समाल के रखना चाहे है दोस्तो आई M.E.I. नंबर नॉर्मली हमारे लिए कोई यूज नहीं होता है ये नंबर हमारे लिए तब मदगार होता है जब हमारा फोन खो जाता है या कोई उसको चोरी कल लेता है खोने की इस्तिति में इस नंबर की मदद से आप अपने फोन को ब्लॉक करा सकते हैं जिससे कि आपकी फोन से कोई छिड़खानी ना कर सके या फिर जब आपका फोन चोरी हो जाए तो इस इस्तिति में आप चोर को पकड़ा सकते हैं और अपने मोगाल फोन को वापस दुब तो आपके service provider को पता चल जाएगा कि इस EMI नंबर पर ये नया SIM यूज हो रखा है तो इससे SIM के address को ट्रै करके पुलिस आसानी से उस चोर को पगड़ सकती है और आपका phone आपको आसानी से वापस मिल सकता है दोस्तों अब बात करते हैं कि IMTI नंबर होता गया है IMTI नंबर के पहले के push digit आपको ये बताते हैं कि आपका phone कि कमपनी का है और उसके बाद के push digit आपको ये बताते हैं कि phone का model क्या है उसके बाद के digit serial नंबर होता है और last के push digit पूरी string को पूरा करने के काम आता है और उसको पहताने के काम आते हैं कि ये नंबर क्या है इस तरह हर एक फॉन दूसरे फॉन से अलग नमबर का हो जाता है और हर किसी फॉन को टैक करने में आसानी होती है जिससे कि वो आसानी से पता चल जाए कि आपका फॉन कहा है अब बात करते हैं कि आप अपना IMEI नंबर कैसे पता कर सकते हैं सबसे पहले आप अपने पॉन के डाइलर में चुले जाए और टाइप करेंगे तो आपके स्क्रीन पर IMEI नंबर फ्लेश होने लग जाएगा आपने मोईल के सेटिंग में आपको मुशीवत के वक्त ये नंबर काम आ सके डोस्तों आसा करता हूं कि आपको पसंद आई होगी तो पसंद आगे है तो लाइक कीजे और और कोई भी आपका सवाल या सुझा हो तो निचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़रूर से सहा किजिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल वाई की टेक्मिल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज निचे जाके सब्सक्राइब नहीं कर लिए औ प्लीज बॉक्राइब नहीं कर दो जब दो